28 अक्टूबर को इस बार Sharad Purnima है और उसी दिन चंद्र ग्रहण भी है। हम सभी जानते हैं कि चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णमासी को पड़ता है और सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या को पड़ता है। ये Sharad Purnima के दिन चंद्र ग्रहण पिछले अब तक नहीं हुआ है। इसका सूतक 28 तारीख को चार बज के पाँच मिनट से प्रारंभ होगा और चंद्र ग्रहण का प्रारंभ एक बज के पाँच मिनट रात में होगा। मध्यकाल उसका एक बज के चौवालीस मिनट पे होगा और मोक्ष दो बज के तेईस मिनट तक होगा। अर्थात चंद्र ग्रहण का प्रभाव रात के दो बज के तेईस मिनट तक रहेगा। चूंकि चंद्र ग्रहण के समय सूतक के उपरांत किसी तरह का पूजा पाठ नहीं किया जाता है, अतः Sharad Purnima की पूजा रात के दो बज के तेईस मिनट के बाद की जा सकेगी। इसमें ये चंद्र ग्रहण अश्विनी नक्षत्र में और मेष राशि में है, अतः इसका सबसे ज़्यादा असर मेष राशि पर रहेगा। मेष राशि के लोगों को सबसे ज़्यादा कष्ट होगा। मिथुन, कर्क, वृश्चिक, धनु एवं कुंभ राशि के लिए यह ग्रहण शुभ है। सिंह, तुला और मीन राशि के लिए मिश्रित फलदायी है तथा मेष, वृष, कन्या और मकर के लिए अशुभ है।
ये।
मैं आपको बताना चाहूंगा कि खगोल शास्त्रियों के गणित के अनुसार 18 वर्ष 18 दिन में अधिकतम 41 सूर्य ग्रहण और 29 चंद्र ग्रहण पड़ सकते हैं। एक वर्ष में, वर्ष अर्थात संवत, उसमें अधिकतम 5 सूर्य ग्रहण तथा 2 चंद्र ग्रहण पड़ सकते हैं।